कोविड के चलते इंडस्ट्री के एक और शख्स की हालत हुई बेहद नाजुक। क्रिटिकल कंडीशन में इन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, जहां डॉक्टर्स ने भी इनकी स्थिति को क्रिटिकल बताया है। इन्हें कुछ दिनों पहले कोविड डिटेक्ट हुआ था, जिसके बाद ये घर पर ही आइसोलेशन में थे, लेकिन कल से इनका ऑक्सीजन लेवल बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ, जिसके बाद अंबानी हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया और रिपोर्ट्स तो ये भी है कि इस वक्त ये वेंटिलेटर पर है। ये वो हैं जो पिछले 20 सालों से इस इंडस्ट्री का हिस्सा है। जर्नलिस्ट के तौर पर ये काम करते थे, बाद में फिल्म क्रिटिक भी बने और बॉलीवुड के ए लिस्टर्स के साथ इनकी अच्छी खासी दोस्ती है। कई बार उनके साथ ये इंटरव्यूज करते नजर आते हैं और पर्सनल रैपो भी है। Sushant singh rajput मामले में इनके ऊपर बहुत बड़ा ब्लेम आया था कि Sushant को लेकर सबसे ज्यादा नेगेटिव आर्टिकल इन्होंने ही लिखे हैं और Sushant को ड्रगी या स्कर्ट चेजर या ओवररेटेड आउटसाइडर जैसे शब्द इन्होंने ही दिए थे, जिसके बाद मुंबई पुलिस ने इनसे पूछताछ की थी Sushant singh rajput मामले में, साथ ही सीबीआई ने भी इनसे पूछताछ की और यही वो टाइम था जब इन्होंने अपना 20 साल का जर्नलिज्म का करियर छोड़ दिया और करण जौहर को ज्वाइन किया उनकी नई टैलेंट मैनेजमेंट एजेंसी के लिए और पिछले कुछ महीनों से वो उन्हीं के लिए काम कर रहे थे। राजीव मसंद की मैं बात कर रही हूँ, जो इंडस्ट्री में जाना माना नाम है, फिल्म क्रिटिक के तौर पर जाने जाते हैं और बॉलीवुड के सभी बड़े एक्टर्स इनके दोस्त हैं। उनकी हालत खराब बताई जा रही है और इस वक्त उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन ट्रीटमेंट से ज़्यादा उन्हें प्रेयर्स की ज़रूरत है। इंडस्ट्री से कई सारे एक्टर्स हैं जिन्होंने राजीव मसंद की अच्छी हेल्थ के लिए प्रे किया है। दिया मिर्ज़ा ने, बिपाशा बसु ने, निमृत कौर, इन सभी ने लिखा है कि हमें पता है तुम स्ट्रांग हो और तुम इस लड़ाई को जीत कर वापस ज़रूर आओगे। जहां कई रिपोर्ट्स कह रही है कि राजीव मसंद को वेंटिलेटर पर रखा गया है, वहीं राजीव मसंद के एक दोस्त ने ट्वीट करके कहा है कि उनकी हालत क्रिटिकल है, उन्हें प्रेयर्स की ज़रूरत है, लेकिन वेंटिलेटर पर वो नहीं है।